नमस्कार दोस्तों, आज आपको बताने वाले इस वीडियो में UPPSC RO ARO के एग्जाम जैसा कि आज संपन्न हो चुका है, तो आज हम आपको उसका पेपर एनालिसिस करवाने वाले हैं। आज का पेपर कैसा आया था, तो सबसे पहले आपको शिफ्ट वन में जो पेपर हुआ था दो घंटे का सामान्य अध्ययन जनरल स्टडीज का पेपर आपको दिखाने वाले हैं और इसके आंसर्स भी बताएंगे। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, यहां पर आपको देखिए सामने दिख रहा है सीरीज डी, ठीक है, कौन सा सीरीज है फ्रेंड्स, सीरीज डी है यहाँ पर, ठीक है, डी सीरीज आपको बताने वाले हैं। अगर आपका डी सीरीज है तो सभी क्वेश्चन को ध्यान से मिला लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स शुरुआत करते हैं। सबसे पहले देखिए पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया था, जीवाश्म ईंधन के बाद भारतवर्ष की ऊर्जा आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए दूसरा सबसे महत्वपूर्ण स्रोत है। यहां पर चार ऑप्शन दिए थे, मैं आपको केवल डायरेक्ट आंसर बताने वाला हूं कि यहां पर कौन सा सही आंसर होगा। तो फ्रेंड्स पहले वाले का सही आंसर आपका हो जाएगा सौर ऊर्जा, ठीक है, इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, पहले वाले का सौर ऊर्जा। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए और उन्हें कालक्रम अनुसार व्यवस्थित कीजिए। तो यहां पर देखिए चार ऑप्शन दिए हुए थे और इस प्रकार से आपको यहां पर व्यवस्थित करना था आंसर। तो दूसरे का आंसर जो आपका सही हो जाएगा वो होगा बी, ठीक है, बी वाला सही हो जाएगा आपका, ये वाला, चौथा, दूसरा, तीसरा, पहला, ठीक है, यहां से आप व्यवस्थित कर लीजिएगा अपना आराम से पेपर मिला के, तो यहां पर आपका सही हो जाएगा ऑप्शन बी। आइए इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या पूछा था आज के पेपर में, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है। यहां पर आपको बताना था कौन सही सुमेलित नहीं है। तो यहां पर एक तरफ दिया गया था आपको पूर्व मध्यकालीन उत्तर यानी प्रदेश के शहर, और दूसरी तरफ दिया था वर्तमान अवस्थिति। तो जो यहां पर आपका सही आंसर बनने वाला है वो होगा ऑप्शन डी, जेजाक भुक्ति बराबर कौशाम्बी, ये आपका सुमेलित सही नहीं है, ठीक है, आपका आंसर क्या हो जाएगा डी वाला। ठीक है, वीडियो को शेयर करते रहिए अपने दोस्तों के साथ, और हो सकता है तो आप लोग स्टेटस भी लगा दीजिए ताकि आपको इतना अच्छा एनालिसिस कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा। अपने दोस्तों को भी शेयर करते रहिएगा। उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित किस ऐतिहासिक मेले में हिंदू और मुस्लिम दोनों आते हैं? तो यहां पर आपको देखिए सही आंसर बता देते हैं ऑप्शन बी, ठीक है, अगर आपने ऑप्शन बी लगाया होगा तो आपका आंसर बिल्कुल सही है, बावरो बाबा का मेला। इसके बाद पांचवा क्वेश्चन पूछा था आज के पेपर में, निम्नलिखित में से कौन भारत की सबसे मीठी सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है? तो यहां पर आपको बताना चाहेंगे इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी। कौन सी झील है फ्रेंड्स? वूलर झील है। इसके बाद अगला क्वेश्चन, समुद्री चक्रवाती तूफान तौकते किस सागर से उत्पन्न हुआ था? तो यहां पर आपका जो सही आंसर बनेगा अरब सागर, अरेबियन सी। ठीक है फ्रेंड्स, आज आपको बता रहे हैं इस वीडियो में जो कि आज एग्जाम हुआ था 5 दिसंबर ठीक है, आज थी हम लोग की 5 दिसंबर 2021। ठीक है, आज के दिन पेपर हुआ था, फर्स्ट शिफ्ट में हुआ था और सेकंड शिफ्ट में इसी का आपका हिंदी का पेपर हुआ था। तो आपको हम यहां बता रहे हैं पहले शिफ्ट का जो कि जनरल स्टडीज का पेपर हुआ था, टोटल 140 क्वेश्चन पूछे गए थे और आपको समय मिला था केवल दो घंटे। दो घंटे में आपको 140 क्वेश्चन करना था। तो देखिए यहां पर सातवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, मिताली एक्सप्रेस किन दो शहरों के बीच चलती है? तो यहां पर आपका जो सही आंसर बनेगा ऑप्शन डी, ढाका से न्यू जलपाईगुड़ी। देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आया था। इसके बाद आठवां क्वेश्चन, अगर मैंने जितने भी बच्चों से बात की है तो सभी लोगों ने थोड़ा हार्ड बताया पेपर को। आप लोगों को कैसा लगा हमें कमेंट करके बताइएगा अगर आपका पेपर था। इसके बाद आपको हम बताएंगे शिफ्ट टू का हिंदी का पेपर दिखाने वाले हैं आपको आंसर सहित। इसके बाद देखिए घटते उत्पादकता के क्रम में अधोलिखित में कौन सा पारितंत्र क्रम सही है? तो यहां पर आपका जो सही आंसर बनेगा ऑप्शन डी। ठीक है, डी वाला बिल्कुल सही है, सागर, मैंग्रोव, झील और घास का मैदान। आज आपको बता रहे हैं इस वीडियो में समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी का फुल क्वेश्चन पेपर। इसके बाद नवा क्वेश्चन, राज्य विधानमंडल की बैठक आयोजित करने के लिए कोरम गणपूर्ति क्या है? तो फ्रेंड्स यहां पर जो आपका सही आंसर बनेगा क्या हो जाएगा, आप लोग कमेंट करके बताइए। ऑप्शन सी, ठीक है, सी वाला यहां पर बिल्कुल सही हो जाएगा, सदन की कुल सदस्यता का एक चौथाई, ठीक है, ये बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन, एक सितार में किस प्रकार की ध्वनि तरंगे उत्पन्न होती हैं? तो यहां पर राइट आंसर होगा प्रगामी एवं अनुदैर्ध्य तरंगे। ठीक है, आपको फटाफट बता रहे हैं इस यहां पर, जो कि कोई भी नहीं बताया आपको, बिल्कुल भी आपका टाइम वेस्ट नहीं होने वाला है। सारे क्वेश्चन हम लोग लाइन से मिलाते चलेंगे। इसके बाद भारत में जिन व्यवसायों का विनियोग एक करोड़ रुपए तक तथा कारोबार पांच करोड़ रुपए तक है उन्हें जाना जाता है। तो क्या जाना जाता है फ्रेंड्स? यहां पर आपका सही आंसर बनेगा ऑप्शन बी, उसे क्या कहा जाता है? लघु उद्यम। आइए आगे बढ़ते हैं। निम्न ऋतुओं को भारतीय कैलेंडर के अनुसार कालक्रम कालक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। तो यहां पर सबसे पहले बनेगा देखिए आपका बसंत ऋतु। तो यहां पर देखिए तीसरा नंबर यहां पर दिया हुआ है बी पर। बसंत के बाद आएगा आपका ग्रीष्म, इसके बाद आएगा वर्षा, इसके बाद आएगा आपका शरद। तो यहां पर आपका राइट आंसर क्या होगा? Option B. Then इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टीन, निम्नलिखित राज्यों में से किसने ई राशन कार्ड सेवा सर्वप्रथम प्रारंभ किया? यहां पर बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज थे, कुछ लोगों ने गुजरात लगाया है, कुछ लोगों ने दिल्ली लगा दिया है। तो यहां पर आपका जो सही आंसर बनेगा ऑप्शन बी, क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? महाराष्ट्र। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, भारत की संसद द्वारा आपदा प्रबंधन अधिनियम पारित हुआ, कब पारित हुआ? तो यहां पर आपका राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी बनेगा 2005 में। इसके बाद 15 नंबर क्वेश्चन पढ़ते हैं। नीचे दो कथन दिए गए हैं, एक को अभिकथन ए और दूसरे को कारण कहा गया है। तो यहां पर दो कथन आपको दिया हुआ है, पहले को अभिकथन कहा गया है और दूसरे को कारण कहा गया है। तो देखिए आपको यहां पर डायरेक्ट सही आंसर बता देते हैं क्या होगा। तो 15 का आपका सही आंसर बनेगा ऑप्शन सी।
ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या है। ठीक है फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखते रहिएगा, सारे क्वेश्चन आपको दिखाने वाले हैं। अगर आपका एग्जाम था, सीरीज डी थी, तो आप लोग क्वेश्चन को मिलाते चलिए क्रम से, और भी अगर आपका कोई भी सीरीज है तो आप क्वेश्चन को आगे पीछे देख सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में जनजातीय जिलों की संख्या सबसे अधिक है? तो यहां पर आपका जो सही आंसर बनेगा ऑप्शन ए। निम्नलिखित में से विश्व में मछली का सबसे बड़ा उत्पादक देश, देश कौन सा है? जापान। ऑप्शन ए बन जाएगा, ए फॉर एप्पल बिल्कुल सही हो जाएगा। वर्तमान उत्तर प्रदेश में भारत के प्राचीनतम 16 महाजनपद में से कुल कितने महाजनपद स्थित थे? तो यहां पर आपका आंसर बनेगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट, इसके बाद दो एक जैसे बल्ब को किस प्रकार जोड़ने पर अधिक रोशनी मिलेगी? तो यहां पर आपका बनेगा क्वेश्चन नंबर 19 का सही आंसर आपका फ्रेंड्स बनने वाला है ऑप्शन बी, क्या हो जाएगा? दो में अधिक। Then इसके बाद क्वेश्चन नंबर 20, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो यहां पर कौन सा सही सुमेलित नहीं है ये आपको बताना है। तो फ्रेंड्स इसको हम क्या करते हैं, थोड़ा होल्ड में डाल देते हैं, इसके सही आंसर हम आपको बाद में बताने वाले हैं, क्योंकि अभी मुझे खुद क्लियर नहीं है इसका। जितना आंसर आपको आ, मैं सर्च करके लाया हूं आपको बता दे रहा हूं, ठीक है, इसको आपको बताएंगे बाद में। Then इसके बाद 21 नंबर, निम्नलिखित में से कौन विरासत शहरों में के समग्र विकास के लिए चुने गए 12 हृदय शहरों में से नहीं है? तो यहां पर आपका जो सही आंसर बनने वाला है क्वेश्चन नंबर 21 का वारंगल, ठीक है, वारंगल हो जाएगा यहां पर। Then इसके बाद क्वेश्चन नंबर 22, क्वेश्चन नंबर 22 आपके सामने आ चुका है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो यहां पर आपका जो सही आंसर बनने वाला है क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, महिला साम्राज्य योजना 1989, ये सही सुमेलित नहीं है। Then इसके बाद 23 नंबर, अंग्रेजी वर्णमाला के कितने अक्षर कैपिटल, ठीक है, कैपिटल भी लिखे होने चाहिए अक्षर, एक दर्पण में अपने मूल रूप के समान दिखाई पड़ेंगे। यहां पूछा जा रहा है अगर जैसे आपने कैपिटल में लिखा, ठीक है, ये आपने अंग्रेजी वर्णमाला पूरा लिखा ए से लेकर जेड तक, उसके बाद आपको एक एक वर्ड देखना होगा दर्पण में, और यहां पर आपको ऐसे वर्ड बताने हैं जो दर्पण में देखने पर भी उसी के जैसे दिखे। अगर आप जैसे ए को देखेंगे तो सेम आपको ऐसे ही दिखाई देगा दर्पण में भी। इसी प्रकार से कुल कितने हैं आपके 10। देखिए यहां पर स्टूडेंट ने लगाया हुआ है, आप इसको गिन सकते हैं कौन कौन सा वर्ड है। तो यहां पर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी 10, ठीक है, 10 ऐसे शब्द हैं, वर्ड अक्षर हैं जो कि सेम दिखाई देंगे दर्पण में भी। क्वेश्चन नंबर 24, भारतीय सिविल सेवा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो यहां पर आपका जो सही आंसर बनने वाला है 24 का जो बनेगा ऑप्शन सी, एक और दो दोनों।
इसके बाद आइए अगला क्वेश्चन 25 नंबर, ब्रिटिश भारत में सैन्य बल पर केंद्रीय राजस्व का कुल कितना प्रतिशत व्यय होता है? काफी बच्चे यहाँ पर कंफ्यूज थे क्या लगाया जाए, क्योंकि हर साल बजट बदलता रहता है। तो हाँ, मुझे जितना यहाँ पर लग रहा है यहाँ पर आपका सही आंसर बनेगा 45%, यानी कि ऑप्शन बी मुझे यहाँ तक सही लग रहा है। ठीक है, इसको देखेंगे हम लोग बाद में। फटाफट आगे बढ़ते हैं। दक्षिण एशियाई क्षेत्र के लिए भारत का छह सूत्री प्रस्ताव भारत के किस प्रधानमंत्री द्वारा प्रस्तुत किया गया था? तो यहां पर आपका जो सही आंसर बनेगा Narendra Modi, option C. Question number 27, तुलसी के पौधे का औषधीय महत्व निम्नलिखित की उपस्थिति के कारण है। तो यहां पर आपका जो सही आंसर बनेगा ऑप्शन सी, फिनोल एवं फ्लेवोनॉइड्स। ठीक है, <clears throat> इसके बाद अगला क्वेश्चन 28 नंबर, निम्नांकित शब्दों में से कौन सा एक शब्द टीचर्स शब्द में नहीं लिखा जा सकता है? यहां पर आपको देखिए एक शब्द लिखा हुआ है, दिख रहा होगा यहां पर टीचर्स। अब आपको यहां से देखना है, कुछ शब्द दिए हुए हैं, इनमें से आपको एक एक शब्द देखना है कि इसमें से कौन सा शब्द बन रहा है कौन सा नहीं बन रहा है। तो यहां पूछा जा रहा है कौन सा शब्द नहीं लिख सकते हैं हम लोग, तो हो जाएगा आपका चेयर, क्योंकि देखिए फ्रेंड्स टीचर्स में आई नहीं है, इसलिए आपका चेयर शब्द यहां से नहीं बन सकता है, तो ऑप्शन डी हो जाएगा यहां पर। Then इसके बाद 29 नंबर, निम्न में से कौन सी योजनाएं कौशल विकास से संबंधित है? तो यहां पर आपका आंसर बनेगा 29 का हो जाएगा, 29 का क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा, केवल ए तथा सॉरी केवल तीन तथा चार। ठीक है, संकल्प और श्रेयस, यहां पर दिया हुआ है संकल्प और श्रेयस, केवल यही दोनों बनने वाला है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 30, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सुमेलित नहीं है? तो यहां पर देखिए आपका सही आंसर फ्रेंड्स बनेगा 30 नंबर का ऑप्शन बी, कहवा मंगोलिया। इसके बाद 31 नंबर, 17 सितंबर 2021 को शुरू किया गया अखिल भारतीय अभियान एक पहल संबंधित था। तो यहां पर आपका आंसर हो जाएगा न्याय आपके द्वार से। ठीक है, थोड़ा सा यही मुझे अलग लग, लग रहा था इसलिए मैंने इसको देखा है, बाकी सभी तो पुराने टॉपिक है आपके। ठीक है, न्याय आपके द्वार से। क्वेश्चन नंबर 32, निम्नलिखित में से कौन भारत आने वाला यात्री पुर्तगाल देश का नहीं था? तो यहां पर आपको चार नाम दिए हुए हैं, इसमें से क्या हो जाएगा ऑप्शन सी पीटर मुंडी। इसके बाद अगला क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है क्वेश्चन नंबर 33। दोस्तों वीडियो को शेयर करते रहिएगा अपने दोस्तों के साथ भी जिनका भी UPPSC RO ARO का एग्जाम था, और आप भी इन सभी क्वेश्चंस को ध्यान से देखिएगा। अगर आप कभी भी आगे एग्जाम देंगे तो आपको क्वेश्चन का अंदाजा रहेगा कि इसमें किस लेवल के क्वेश्चंस आते हैं। अगला क्वेश्चन 33 नंबर, अंग्रेजों के विरुद्ध बनारस विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो यहां पर आपका आंसर बनने वाला है ऑप्शन कौन सा बन जाएगा? ऑप्शन डी, राजा महीप नारायण सिंह। इसके बाद 34 नंबर क्या हो जाएगा? भारत के कृषि उत्पाद व्यापार एवं वाणिज्य बिल 2020 में से निम्न में किसका उल्लेख नहीं किया गया है? तो यहां पर आपका आंसर देखिए, ये भी थोड़ा सा कंफ्यूज्ड वाला क्वेश्चन है, ठीक है। यहां पर अभी मुझे इसका सही से आंसर नहीं पता चल पाया है, लेकिन जहां तक मुझे अंदाजा लग रहा है तो ऑप्शन बी लग रहा है, लेकिन इसका देखा जाएगा बाद में। ये भी थोड़ा सा इसको छोड़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। देख लीजिएगा इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए थे एग्जाम में। इसके बाद 35 नंबर देख लेते हैं, निम्नलिखित में से किस किन राजा राजाओं को जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से चुना गया था? तो फ्रेंड्स देखिए यहां पर आपका आंसर बनेगा ऑप्शन ए, केवल एक, दो और चार, एक, दो और चार। इसके बाद 36 नंबर, अंतर्राष्ट्रीय आलू केंद्र सीआईपी का मुख्यालय स्थित है लीमा पेरू में। इसके बाद 37 नंबर, काकोरी षड्यंत्र केस में प्रधान आरोपी पंडित राम प्रसाद बिस्मिल को उत्तर प्रदेश के किस शहर में फांसी की सजा दी गई थी? यहां पर आपका आंसर बनेगा ऑप्शन बी, बिल्कुल सही, गोरखपुर। सभी लोग कमेंट करके बताते चले अपने आंसर्स भी। इसके बाद 38 नंबर, निम्नलिखित पर विचार कीजिए, आपके कितने आंसर सही हुए हैं आप हमें कमेंट करके बताइएगा 140 में। तो यहां पर देखिए आपका सही आंसर क्या बनेगा, निम्नलिखित में से विचार कीजिए, इस पर विचार करना है, तो आपका आंसर यहां पर बनेगा ऑप्शन डी, ठीक है। यहां पर देखिए इसका आंसर दिए हुए हैं ऑप्शन डी 1 2 3 4, ठीक है, सभी हो जाएगा। Then इसके बाद निम्नलिखित समूह में से कौन एक अलग है? तो इसमें से कौन सा अलग है? न्यूयॉर्क। 40 नंबर, 10 दिनों से अधिक दिन तक उपवास करने पर लीवर पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो ऑप्शन ए हो जाएगा, लीवर में ग्लूकोज स्तर कम हो जाता है। निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश का कौन सा जनपद नेपाल के साथ सीमा साझा नहीं करता? आप सभी को पता होगा जितने भी लोग यूपी से बिलोंग करते हैं। तो यहां पर आपका आंसर बनेगा ऑप्शन डी, ठीक है। ये सभी सीमा साझा करते हैं, जुड़े हुए हैं, लेकिन लखीमपुर खीरी सीमा साझा नहीं करता है नेपाल से। इसके बाद अगला क्वेश्चन 42 नंबर, तो देखिए यहां पर आपको लोकगीत दिया हुआ था और गायन का अवसर, यानी ये लोकगीत कब गाए जाते हैं। तो देखिए यहां पर आपका सही आंसर क्या बनने वाला है, आइए देखते हैं। ऑप्शन ए, ठीक है, ऑप्शन ए यहां पर बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी पहले का हो जाएगा चौथा और बी का हो जाएगा तीसरा, सी का हो जाएगा दूसरा और डी का हो जाएगा पहला, ठीक है। इसके बाद अगला question 43 number, Reserve Bank of India के निम्नलिखित गवर्नर गवर्नरों पर विचार करें एवं उन्हें काल क्रमानुसार व्यवस्थित करें। तो यहां पर आपका सही आंसर बनने वाला है 43 का ऑप्शन ए, ठीक है, चौथा, दूसरा, तीसरा, पहला। बहुत अच्छा क्वेश्चन था, आगे भी इस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, इसको स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। और हम आपको बता दें इसका आपको पीडीएफ जो है हम अपने टेलीग्राम पर प्रोवाइड कर देंगे, जिसकी लिंक मैंने आपको सभी वीडियोस में प्रोवाइड किया है टेलीग्राम का, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं और पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा इस पेपर की। जा दिन जन्म भयो का <clears throat> धरती धसी अढ़ाई हाथ, यहाँ पर पूछा जा रहा है उत्तर प्रदेश की किस ऐतिहासिक विभूति से है, तो यहाँ पर आपका जो सही आंसर बनेगा आल्हा। Then इसके बाद 45 नंबर, यहाँ पर देखिए आपका सही आंसर क्या बनने वाला है, डायरेक्ट आपको आंसर बता देते हैं। अगर क्वेश्चन पढ़ेंगे तो बहुत लंबी वीडियोस हो जाएगी, आप लोग पूरी नहीं देख पाएंगे। तो 45 का सही आंसर बनेगा ऑप्शन क्या बनेगा, ऑप्शन सी, ठीक है, तीसरा, चौथा, पहला, दूसरा, ये वाला सही है। Then इसके बाद नदी का जल प्रदूषण मापा जाता है ऑप्शन डी, जल में घुली ऑक्सीजन की मात्रा से। इसके बाद देखिए थोड़ा सा धुंधला आपको दिख रहा होगा, चलिए पढ़ देते हैं। उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या में कार्य बल का प्रतिशत है, तो यहां पर आपका सही आंसर बनेगा ऑप्शन डी 31.2%। भारत में पहला रबर टायर आधारित मेट्रो कहां बनाया गया, बनाया जा रहा है, तो तो फ्रेंड्स यहां पर जो आपका सही आंसर बनेगा, यहां पर क्या हो जाएगा, यहां पर आपका सही आंसर क्या बनेगा, आपका 48 का सही आंसर बन जाएगा ऑप्शन डी नासिक, नासिक बन जाएगा आपका यहां पर सही आंसर। इसके बाद अगला क्वेश्चन, मकड़ियों द्वारा उत्पादित रेशम कहलाता है टासर रेशम, टसर रेशम, आप सभी को पता होगा। क्वेश्चन नंबर 50, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सुमेलित है, सही सुमेलित कौन सा है इसमें से, तो यहां पर आपका सही आंसर बन जाएगा, सही आंसर इसमें से आपका बनेगा, देखिए यहां पर नीचे ऑप्शंस दिए हुए हैं, इसमें से आपका सही आंसर बनेगा ऑप्शन डी, पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 51, कानपुर उत्तर प्रदेश स्थित स्थित भीतर गांव मंदिर के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है, तो यहां पर आपका सही आंसर बनेगा, कौन सा बन जाएगा 51 का ऑप्शन सी, पहला और दूसरा दोनों। चलिए फटाफट आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 52 की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है, तो कौन सा सही सुमेलित नहीं है यहां पर ऑप्शन बी हो जाएगा ओडिशा तप्ता पानी। Then इसके बाद क्वेश्चन नंबर 53 मिला लेते हैं हम लोग, मोनोक्लाइमेक्स एकल चरम सिद्धांत का प्रतिपादन किया था, तो यहां पर आपका आंसर बन जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन ए वाला हो जाएगा, I F E Clements. Question number 54 मिला लेते हैं हम लोग, तो यहां पर आपको डायरेक्ट सही आंसर बता देते हैं option C Hindustan copper limited. Question number 55, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है, तो इसमें से कौन सा सही सुमेलित नहीं है, ऑप्शन डी अल मसूदी 957 ईसा ईस्वी।
क्वेश्चन नंबर 56, निम्नलिखित में से किसे गुरु नानक ने अपना उत्तराधिकारी घोषित किया था? तो किसे किया था? ऑप्शन बी हो जाएगा लहना। इसके बाद अगला क्वेश्चन 57 का सही आपका आंसर देखिए बनेगा, यहां पर इसके ऑप्शंस दिए हुए हैं, आपको मैचिंग करना होगा। सही आंसर आपका बनेगा 57 का ऑप्शन ए वाला हो जाएगा, ठीक है, ए वाला बिल्कुल सही है, दूसरा, चौथा, पहला, तीसरा। Then इसके बाद क्वेश्चन नंबर 58 पूछा था आज के पेपर में, जनरल स्टडी के पेपर में, निम्नलिखित भारतीय नगरों में मलिन बस्तियों का प्रतिशत 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम रहा है, तो आपका यहां पर आंसर बनेगा ऑप्शन सी लखनऊ। 59 में हो जाएगा आपका, देखिए यहां पर आपको डिक्शनरी शब्दकोश के हिसाब से वर्ड को लगाना था, तो मुझे जहां तक लग रहा है ऑप्शन बी हो जाएगा, क्योंकि देखिए यहां तक तो सेम है, ठीक है। इसके बाद देखिए यहां पर एल आ गया है, लेकिन एल से पहले आता है आपका, एल से पहले ई आता है, तो ये डिक्शनरी में पहले आ जाएगा, तो कौन सा बन जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर 60 मिला लेते हैं। भारतीय नीति आयोग द्वारा प्रकाशित एडीजी इंडिया इंडेक्स एवं डैशबोर्ड 2020-21 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा राज्य सतत विकास लक्ष्यों से संबंधित अपने प्रदर्शन में शीर्ष 10 राज्यों में सम्मिलित नहीं था? तो कौन सा नहीं था यहां पर? पंजाब आपका सही आंसर बन जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन 61 नंबर का आपका आंसर हो जाएगा काशी लालिमा निम्नलिखित में से किस फसल की प्रजाति है? तो भिंडी हो जाएगा यहां पर आपका सही आंसर। इसके बाद अगला क्वेश्चन 62 नंबर का हो जाएगा। देखिए यहां पर 5 और 4 9 हो जाएगा, 9 मल्टीप्लाई 2 18, 6 और 3 हो जाएगा, 6 7 8 9, ठीक है, 9 और 9 मल्टीप्लाई यहां पर हो जाएगा आपका 3 27। इसके बाद 12 और 4 कितना हो जाएगा 16, 16 मल्टीप्लाई कितना करेंगे 6। देखिए यहां पर सॉल्व किया गया है, 16 का आप 6 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 96 हो जाएगा। तो इसी प्रकार से आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा 6। भारत में निम्नलिखित में से किसे एक जैव विविधता हॉटस्पॉट माना जाता है? तो यहां पर आपका आंसर क्या बनेगा 63 का ऑप्शन बी। ठीक है, फटाफट आपको सारे क्वेश्चंस दिखा देते हैं। हाइड्रोजन सल्फाइड प्रदूषक का मुख्य स्रोत है, तो यहां पर आपका आंसर बनेगा तेल रिफाइनरी। 1993 में निम्नलिखित में से कौन सी भाषा आठवीं अनुसूची में सम्मिलित की गई थी? तो यहां पर आपका आंसर बनेगा मैथिली। ठीक है, मैथिली यहां पर आपका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 66 का आपका सही आंसर बनेगा, एक तरफ दिया था पंचवर्षीय योजना और दूसरी तरफ दिया था प्रयुक्त विकास मॉडल, तो यहां पर आपका सही आंसर बनेगा ऑप्शन बी हो जाएगा 2 4 1 3। ठीक है, आप लोग इसको मैच करके देख लीजिएगा, पहले का हो जाएगा दूसरा, दूसरे का हो जाएगा चौथा और तीसरे का हो जाएगा पहला, then इसके बाद चौथे का हो जाएगा डी का हो जाएगा चौथा, तीसरा, तीसरा, ठीक है, तीसरा हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 67, यहां पर देखिए आपका आंसर क्या बन जाएगा, ऑप्शन ठीक है चूना पत्थर। ठीक है, सही सुमेलित आपको यहां पर करना था, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ठीक है, ए वाला यहां पर सही हो जाएगा। और इसके बाद देखिए यहां पर पूछा गया था निम्नलिखित में से अनुक्रम में से ऐसे कितने तीन है जिनके ठीक पहले ना तो छह है और ठीक ना ही ना, नौ है। तो कौन कौन से थे, देखिए यहां पर आपका हो जाएगा एक ये है, एक ये है, और यहां पर देखिए आगे यहां पर ये नहीं हो सकता है, ये भी नहीं हो सकता है, तो कितने हो गए आपके, दो हो गए। इसके बाद निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है, इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए थे, भाषा और देश। ठीक है, भाषा और देश पूछे गए थे, तो देखिए आप लोग इसको लगाते रहिएगा। ठीक है, अब सारे क्वेश्चन आपको एक बार दिखा देते हैं, क्योंकि अगर पढ़ते रहेंगे तो बहुत ज्यादा लंबी वीडियो हो जाएगी। हम नहीं चाहते कि आपको काफी देर लगे, काफी आपका टाइम वेस्ट हो, आपको सारे क्वेश्चन दिखा देते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन था निम्नलिखित में से कौन सी नदी उत्तर प्रदेश राज्य से प्रभावित नहीं होती है, तो ये क्वेश्चन पूछा गया था। इसके बाद निम्नलिखित संख्या में से एक गलत संख्या दी हुई है, आपको ये भी करना था। इसके बाद विद्युत जिस प्रकार तार से संबंधित है उसी प्रकार पानी किससे संबंधित है, तो मुझे जहां तक लग रहा था इसका सही आंसर होगा, क्योंकि विद्युत देखिए कहां से कैसे आता है हमारे घर में, तार से आता है, तो पानी कैसे आता है, पाइप से आता है। और इसके बाद निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है, यहाँ पर आपको बताना था कौन सा सही सुमेलित नहीं है, देखिएगा इसको। इसके बाद भारतीय रेलवे के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है, यहाँ पर आपको बताना था दोनों में से कौन सा कथन सही है, ये क्वेश्चन पूछा गया था। Then इसके बाद आपके सामने आया, आ रहा है 75 नंबर, मुगल बादशाह द्वारा नियुक्त बंगाल का अंतिम सूबेदार था। ठीक है, ये क्वेश्चन था। इसके बाद 76 नंबर आपका ये क्वेश्चन पूछा गया था। ठीक है, ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछे गए थे आपके आज के एग्जाम में, जो कि बच्चों ने बताया कि काफी टफ पेपर था। Then इसके बाद 77 नंबर, हमें कमेंट करके बताइएगा आपके आपने कितने आंसर आज, कितने जो है क्वेश्चन सॉल्व किए हैं आज के पेपर में। ठीक है, तो यहां पर देखिए इसका सही आंसर बन जाएगा ऑप्शन सी, क्योंकि देखिए भारत में गन्ने का सबसे बड़ा बड़ा हब है, भारत का उच्चतम दूध उत्पादक प्रदेश है, भारत में चावल का सबसे बड़ा उत्पादक है, तो यहां पर हो जाएगा आपका सी वाला। निम्नलिखित में से किस शहर को जून 2021 में घोषित इंडिया स्मार्ट सिटी अवार्ड 2020 की सामाजिक पहलू श्रेणी में विजेता घोषित किया था? तो यहां पर आपके चार ऑप्शंस थे, आप लोग इसको करिएगा। ठीक है, हमें कमेंट करके बताइएगा इसके सारे आंसर। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है, ठीक है, इसको देखिएगा। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर 80 पूछा गया था, वादे की भूमि किसे कहा जाता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन आपके सामने ये था 81 नंबर। ठीक है, इसका पीडीएफ आपको हम प्रोवाइड कर देंगे, आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा टेलीग्राम से। जितने भी लोग ज्वाइन नहीं हुए हैं फटाफट ज्वाइन हो जाइए हमारे टेलीग्राम से भी।
ठीक है, 83 नंबर पूछा गया था ये वाला क्वेश्चन। और इसके बाद 84 नंबर पूछा गया था, आपके सामने आ रहा है ये वाला क्वेश्चन। और इसके बाद देखिए, ब्रिटिश उपनिवेशवाद के विरुद्ध भोजपुरी में लोकप्रिय कविता फिरंगिया लिखने वाले कवि का क्या नाम था? तो यहाँ पर इसका सही आंसर बनेगा ऑप्शन ए मनोरंजन। ठीक है, मनोरंजन प्रसाद यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन था 86 नंबर, जिबूती आचार संहिता संबंधित है, तो ये क्वेश्चन भी आप पढ़ लीजिए एक बार। इसके बाद 87 नंबर, 87 नंबर ये क्वेश्चन पूछा गया था, इसको भी आप देख लीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 88, कौन सा भिन्न है इसमें से? अगर दिशा, दिशा देखा जाए तो इसमें भी एक सुई होती है जो कि घूमती रहती है, कंपास में भी सुई होती है, ये सुई है, और चुंबक यहाँ पर सबसे अलग हो जाएगा, डी वाला लगा लीजिएगा। ये आप लोग करिएगा, इसको हमें कमेंट करके बताइएगा इसका आंसर, क्योंकि काफी ज्यादा टाइम निकल जाएगा इसमें। इंडोनेशिया निम्नलिखित में से किस देश के साथ भूमि साझा नहीं करता है, इसको भी आप कमेंट करके बताइएगा। क्वेश्चन नंबर 91 ये पूछा था, आपके सामने आ चुका है क्वेश्चन नंबर 91। आइए आगे बढ़ते हैं हम लोग फटाफट। 92 नंबर ये क्वेश्चन पूछा गया था, फल और सबसे बड़ा उत्पादक। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन 93 नंबर ये पूछा गया था। काफी बच्चों को इस क्वेश्चन में कंफ्यूजन हुई है, जो कि हमें पता चला है कमेंट के द्वारा। इसमें काफी ज्यादा कंफ्यूजन हुई है बच्चों में, क्योंकि जो ऑप्शन इसका है वो इसमें दिया नहीं गया है शायद। अगला क्वेश्चन 94 नंबर ये पूछा गया था, और 95 नंबर में सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी दरोगा। 96 नंबर में ये क्वेश्चन आया था। 97 नंबर में ये क्वेश्चन पूछा गया था, और इसका देखिए सही आंसर आपको बता देते हैं, ऑप्शन ए हो जाएगा, तीसरा, दूसरा, पहला, चौथा। ठीक है, ऑप्शन ए वाला सही हो जाएगा। और इसके बाद देखिए अगला आपको बताते हैं, ये क्वेश्चन पूछा गया था। देखते रहिए सारे क्वेश्चन, पढ़िए वीडियो रोक करके, वीडियो को शेयर करते रहिएगा अपने दोस्तों के साथ भी, लाइक कर दीजिएगा। जितने बच्चे देख रहे हैं सभी लोग वीडियो को लाइक करेंगे। ठीक है, इसके बाद आपको हम बताते हैं क्वेश्चन नंबर 104 का सही आंसर क्या होगा, केवल दो। ठीक है, यहां पर ऑप्शन बी सही हो जाएगा क्वेश्चन 104 का। इसके बाद अगला क्वेश्चन ये था आपके सामने, 106 का ये था, 107, ठीक है, 108 ये था क्वेश्चन, 109, टोटल यहाँ पर आपको 140 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। और देखिए यहाँ पर आपका सही आंसर बनेगा 110 का ऑप्शन सी, यहाँ पर आपका होना चाहिए एमबी, ठीक है, one giga gigabyte equal to one MB megabyte. देखिए ये पूछा गया था, यहाँ पर नृत्य पूछा गया था, लोकनाट्य। इसके बाद अगला क्वेश्चन, सभी क्वेश्चन को देखते चलिए। इसके बाद आपको बताने वाले हैं 128 का सही आंसर क्या होगा। ठीक है, ये सभी क्वेश्चन पूछे गए थे एग्जाम में, काफी अच्छे लेवल के क्वेश्चंस थे। 128 का सही आंसर आपको बता देते हैं, ऑप्शन बी हो जाएगा, तीसरा, चौथा, दूसरा, पहला। अगला क्वेश्चन ये था 130 नंबर, 131, 132, 133, 134, 134 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी वाला हो जाएगा। ठीक है, बलदेव छठ का मेला पूर्वांचल, ये आपका सही सुमेलित नहीं है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 135, then इसके बाद क्वेश्चन नंबर 136, 137, जहां तक मुझे इसका आंसर लग रहा है ऑप्शन ए। आप लोग कमेंट करके बताइए इसमें कितने वर्ग और कितने ट्रायंगल त्रिभुज हैं, कमेंट करके बताएंगे इसका आंसर आप लोग। इसके बाद 138 क्वेश्चन नंबर, 139 और लास्ट क्वेश्चन 140। तो ये थे आज के टोटल क्वेश्चंस। 140 का सही आंसर आपका बनेगा ऑप्शन बी, 1833 ईस्वी में। ठीक है, तो मैंने आपको आज का पूरा पेपर दिखा दिया, जो पेपर आज के हुआ था समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी का दो पार्ट में पेपर हुआ था। पहले पार्ट में हुआ था जनरल स्टडीज का, इसमें जीके रीजनिंग के साइंस से रिलेटेड क्वेश्चंस आए थे, और दूसरे भाग में हुआ था शिफ्ट टू में जनरल हिंदी का, इसमें केवल हिंदी के 60 क्वेश्चंस थे, टोटल 200 क्वेश्चंस थे आज के पेपर में। ठीक है, वन बाई थ्री की माइनस मार्किंग भी थी। तो ये थे सारे क्वेश्चंस आज के। इसके बाद आपको हम बताने वाले हैं हिंदी का भी पेपर, और हिंदी का आप लोग भी देखिएगा, अगर जिन, जिनका भी जो भी यूपीपीसीएल असिस्टेंट अकाउंटेंट की तैयारी कर रहे हैं, हिंदी के सारे क्वेश्चंस को आप लोग देखिएगा। यहाँ से भी क्वेश्चन ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, थोड़ा आपको अंदाजा लग जाएगा। ठीक है, यूपीपीसीएल वाले भी हिंदी के पेपर को पूरा देखेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं।
शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ और टेलीग्राम पे ज्वाइन हो जाइए जहां पर आपको पेपर प्रोवाइड हो जाएगा। आप लोग आराम से देख लीजिएगा इसको, ठीक है। Okay, bye bye, take care.